नमस्कार प्यारे साथियों आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में और देखिए आपका डियलेड 30 सिमिस्टर के लिए मैथ चल रहा है जिसमें चैप्टर 4 और उसमें हम कर रहे हैं चक्रवादी ब्याज के एक्ससाइज के कोश्चनों को तो इससे पहले कोश्चन 10 तक हम complete कर चुके हैं आज कोश्चन 11 से आगे discuss करेंगे तो आपने पहले के वीडियो नहीं देखें तो आप जरून देख लेना क्योंकि आपके बहुत सारे concept उसके अंदर करा दिये गए हैं तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं देखिए कोश्चन में कहा हुआ ह किस धन का मिसधन किस धन का मिसधन मतला मूल धन मूल धन होगा उसका मिसधन होगा तो किस धन का मिसधन मतला आप समझ गए कि मूल धन की बारे में बात कर रहा है कि मूल धन पूछा हुआ है तीन बरस में 5% की बारस ब्याज की दर से 92 61 रुपए हो जाएगा तो देखिए य मिझदन दे दिया इसे ओर मूलदन नहीं दिया हुआ है किया रहा है मूलदन हमने कौन सा मूलदन होगा कितना है मूण होगा जिसे हम तीन बर्स के लिए लगाएंगे पांच परसंट कि दर से लगाएंगे और जो हमें रुपया मिले गा वह 1261 मिलेगा तो चलिए हम यहाась मिस्दन को निकालना सीकेंगे देखिई तो यहाँ पर्रसन में के दिया गया है वो लिख लेंगे समय बर्वत तीन बस दिया भाति यह धर बर्वार 5ms बारसक्ष दी वğin तो सीधा फर्मूला लगाई ये आसन इसस कोश्चन को सॉल्व कर लीजी तो देगे क्या फर्मूला होगा मिजदन बराबर मूलदन पोस्टर में बन प्लस आरव बट्टे सो पर समय कि पावर हैं तो इससे करेंगा हम सॉलूसने से तो मिजदन मूलदन और बन प्लस फाइब बट्टे सो समय कि पावर तीन तो यहां पर अब हम अगले स्टेप में मिजदन भी लिख दिएंगे देगे मिजदन यह लिख दिया मूलदन हमको पता नहीं और इसे हमने काटा पीटा देकिस बट्टे 20 आ गया अब इसे आगे करेंगे तो देखिए यह मिजदन तो लिखा अब हम क्या करेंगे अब इस सभी इस इतना भी पोस्न है उसे दुसी साड़ में बेज देंगे क्योंकि हमें निकालना है मूलदन पहले तो हमने इसका Q लिख दिया तो 21 का Q होता है वह 66 ale keeping अब क्या करा के इस को दूसरी में 55 आंत्र कर दिया ढू Михाओ नम्रा वर जो संख्या ऊपर थी वो नीचे छली जाएगीं और जी नीचे थी ओपर आ गई यह 92 शॉक 7 शुक गया मिनुवे तो इस प्रकास से इस question को आप deal कर पाएंगे आगे देखिए question नमर 12 वह है धन ग्याद कीजिए मूलदन की बात कर रहा है 10% की आपको दर दी गई है और ब्याज आपका 3 वर्स के लिए लगाया उसने और जो मिस्दन दे दिया उसने वो आपको 262 रुपए मिस्दन दे दिया है तो बस आप इससे निकाल लीजिए आसानी से बही same to same question है आपको मिस्दन निकालना है calculation आपको खुर करनी है देगे आपे में solution करके दिया आपको प्रसन में दिया गया है 10 बरावर 10% समय बरावर 3 वर्स मिस्दन बरावर 262 और मुल्दन आपसे उचा हुआ है तो आगे बढ़ेंगे देखिए सूत लगा देंगे मिस्दन बरावर मूल्दन 1 प्लस और बट्टे 100 समय पावर n तो यह हमेशा फर्मूला तो आपको हमेशा आड़ एक question के solution में लिखना है इतना याद रखना है तो मिस्दन हमने यह लिख दिया मूल्दन हमें पता नहीं है तो बन प्लस यह कितना दिया हुथ आपको अभी देख लिए रहा हूं 10 दिया हुआ था 10 दिया हुआ था 10 बट् इस नहीं system था उसे हम दूसरी साट पर बेज देंगे दगी हमने दूसरी साट पर इसे बेज दिया है और जितना भी नीचे यह द दस था वो उपर जाएगा तो 10 इंटू में 10 इंटू में 10 और नीचे 11 11 का आ जाएगा आपका तो देखिए अब हम क्या करेंगे यह नीचे 11 यह Kir 29 को जाएगा आपके 11 11 कूश्टन है आप आson इसे स कर सकते हो तो आगे के कुश्चन देखने के लिए इस चैनल को जरूण सब्सक्राइब निचे 13 करिए वीडियो को लाइक करिए अब में दोस्तों साथ सेर कर ये अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं वैसे डाउट रह जाए ऐसी मैं पढ़ाता ही नहीं हूं डाउट बिना बिदाउट डाउट कोई डाउट आपको रह नहीं सकता ठीक कि मैंने बहुत डेटेल में लिखा हुआ है अभी भी आपने समझपा रहा है तो फिर आपको फिर से वीडियो देखना चाहिए आपको फिर से प्रियास करना चाहिए ओगे तो वीडियो देखने लिए आपका पहुत पहुत दिन बाद ठैंक्यू